मैं हेमेंद्र प्रताप सिंह, यूपी के jaunpur का रहने वाला हूँ। दस साल पहले अपने परिवार के साथ मुंबई शिफ्ट हो गया था। तब करीब 16 साल मेरी उम्र रही होगी। टीन एज के टशन में था। कॉलेज की सबसे सुंदर और इंटेलिजेंट लड़की को डेट कर रहा था। क्रिकेट में मेरा सिक्का चलता था। मुझे लगता था कि चारों जहां मेरी मुट्ठी में है, लेकिन जल्द ही मेरी चमकीली दुनिया काली स्याह में बदल गई। न क्रिकेट रहा, न कॉलेज और न गर्लफ्रेंड। एक झटके में सब खत्म हो गया। मुझे सजने संवरने का बहुत शौक था। अच्छे से ड्रेसअप होता था और बालों में जेल लगाकर स्पाइक्स बाल खड़े कर लेना बनाता था। माँ को यह पसंद नहीं था, इसलिए अपने बैग में जेल छुपाकर कॉलेज ले जाता था। मैं लास्ट बेंच पर बैठता था। एक दिन की बात है, physics की टीचर ब्लैकबोर्ड पर कुछ इक्वेशन लिख रही थी। महसूस किया कि मुझे थोड़ा धुंधला दिखाई दे रहा है। लगा कि रात में नींद ठीक से नहीं ली है, इसलिए ऐसा हो रहा है, कल ठीक हो जाएगा। अगले दिन भी ऐसा ही हुआ। एक दिन मुझे हार्डवेयर में एक मशीन का टेम्परेचर सेट करने के लिए नॉब घुमाना था, लेकिन मुझसे सेट नहीं हो पाया। इसी तरह केमिस्ट्री के लैब में भी हुआ, लेकिन तब टीचर को लग रहा था कि मैं मस्ती कर रहा हूँ। इसके लिए डांट भी पड़ने लगी। इसके बाद मैं लास्ट बेंच से उठकर बीच में आकर बैठने लगा। फिर भी मुझे धुंधला ही दिखाई दे रहा था, लेकिन मैंने ध्यान नहीं दिया। अपनी मस्ती में लगा रहा और आगे से पहली बेंच पर बैठने लगा। तब मेरे कई दोस्तों ने चेताया कि चश्मा बनवा लो, तुम्हारी आंख में दिक्कत है। मैंने माँ से बात की और डॉक्टर के पास गए। डॉक्टर ने कहा कि तुम्हारी आंखों की रोशनी कम है। इसके बाद चश्मा भी लग गया। चश्मा लगने के बाद सबको लगा कि अब मैं ठीक हो जाऊंगा, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। जब लाइब्रेरी में गया तो पहले की तरह ही मुझे धुंधला दिखाई दे रहा था। क्रिकेट खेलने के दौरान भी मुझे बॉल दिखाई नहीं दी और बोल्ड हो गया। जब बॉलिंग कर रहा था तो हर बॉल वाइड ही जा रही थी। तब मुझे रियलाइज हुआ कि मेरी आंखों की रोशनी जा रही है। इसके बाद माँ papa ने मुझे मुंबई के keem अस्पताल के आंखों के डॉक्टर से दिखाया। पहले दिन डॉक्टर ने टेस्ट किया तो कुछ पता नहीं चला। चौथे दिन mri किया तो बताया कि मुझे ऑप्टिक न्यूराइटिस नाम की बीमारी हो गई है। इसमें ऑप्टिक नस पतली हो जाती है। यह नस ऐसी जगह होती है जहां ऑपरेशन नहीं हो सकता है। डॉक्टर ने कहा कि एडमिट होना होगा, आंखों में इंजेक्शन लगेंगे। यह सुनते ही हम सब डर गए। papa ने कहा कि सरकारी की बजाय हम किसी नामी प्राइवेट डॉक्टर के पास जाएंगे। हमने मुंबई के जाने माने आंखों के डॉक्टर को दिखाया। उन्होंने बताया कि यह एक ऐसी बीमारी है जिसका स्टेरॉइड से ही इलाज हो सकता है। पहले यह बीमारी मेरी दाहिने आंख में थी, लेकिन अब बाएं आंख में भी हो गई। तीन महीने अस्पताल में रहा। स्टेरॉइड के डोज डबल लेने से मेरा वजन 126 किलो हो चुका था। मुझे अपने आप से घिन होने लगी कि यह मेरे साथ क्या से क्या हो गया। कॉलेज में हाजिरी कम होने की वजह से मेरा नाम काट दिया गया। गर्लफ्रेंड से फोन पर बात होती थी। वो मुझसे मिलने भी आती थी। कुछ होने के बाद भी उसका प्यार कम नहीं हुआ। वो मुझे हौसला देती थी, लेकिन मैं अब धीरे धीरे टूटता जा रहा था। पेरेंट्स और ज्यादा परेशान और हताश थे। papa ने नौकरी छोड़ दी ताकि वे मेरे साथ हमेशा रह सकें।
माँ हमेशा खुद को कोसती रहती थी कि उनकी किसी गलती की सजा ही उनके बेटे को मिली है। मुझे बाइक चलाना काफ़ी पसंद था। सातवीं क्लास से ही बाइक चला रहा था। बारहवीं में papa ने मेरे लिए यूनिकॉर्न बाइक बुक करवाई थी। मेरी का सबसे खराब दिन था जब मेरी बाइक आने वाली थी और मैं उसे चलाने के लायक नहीं बचा। घर से निकलता तो ऊँची नीची सड़क आने से गिर जाता। स्पीड ब्रेकर आने से पाँव लड़खड़ा जाते, गिर जाता। ऐसे में मुझे अपने ऊपर बहुत गुस्सा आता था। यार यह क्या हो रहा है, मैं ऐसा नहीं हूँ। फिर मैं हाथों से अपने चेहरे पर मारकर अपना चेहरा बिगाड़ लेता था। papa बोलते थे कि तुझे ब्लाइंड स्कूल में डाल दें, इस पर मुझे और गुस्सा आता था। मैं दीवार पर सिर मारता था। मुझे गली में क्रिकेट की आवाज़ें सुनाई देती थी तो लगता था कि मेरा खत्म हो जाना ही सही होगा। मुंबई वाले घर में दरवाज़ा बंद करके dark room में पड़ा रहता था। किसी से बात करना अच्छा नहीं लगता था। पेरेंट्स से भी बात करना पसंद नहीं था। घर आने वालों की बातें मेरा हौसला गिराती थीं। कोई बोलता था कि फलां जगह सोने की आंख चढ़ाओ, यहाँ पूजा करो, वहाँ दान करो। papa ने चार पेजों पर लोगों की बताई मन्नतें लिखी कि मेरा बेटा ठीक हो जाएगा तो मैं यह सब करूँगा। इन सबसे मैं और ज़्यादा परेशान होता था। हर छह दिन में डॉक्टर के पास जाना होता था। पैंतालीस mri हो चुके थे। मैं थक गया था अब। मुझे लगने लगा कि मुंबई मेरे लिए नहीं है। मैंने पेरेंट्स से कहा कि मुझे गाँव में रहना है। इसके बाद माँ के साथ गाँव चला आया। बीच बीच में चेकअप के लिए मुंबई जाना होता था। घर के पास ही एक प्राइवेट कॉलेज में मेरा दाखिला करा दिया गया कि मैं बारहवीं कर सकूँ, लेकिन मैं कुछ पढ़ नहीं पा रहा था। खाने वक्त भी दिक्कत होती थी। थाली में दाल, चपाती और चावल का पता ही नहीं चलता था। कोई और मुझे मुँह में खाना डालकर खिलाए या मंजूर नहीं था। मैं चिड़चिड़ा होकर घर से भाग जाता था। एक दिन घर के पीछे वाले खेत की तरफ़ भागा। वो पानी से भरा था, लेकिन मुझे सफ़ेद मिट्टी दिखाई दे रही थी। जैसे ही मैं खेत में घुसा मैं गिर पड़ा। सारा शरीर कीचड़ से सन गया। ऐसा जब भी होता था तो मुझे लगता था कि मैं दुनिया का मुकाबला नहीं कर पाऊँगा। अपनी लाइफ खत्म कर देनी चाहिए। मैंने दो दफ़ा आत्महत्या की कोशिश की। अपने घर की पहली मंजिल से नीचे छलांग लगा दी। मेरा पाँव फ्रैक्चर हो गया। एक दफ़ा मुंबई वाले घर में बिजली के मेन सर्किट को पकड़ लिया। मुझे कट लगा और गिर गया। घर वाले अस्पताल लेकर गए तब जाकर बचा। उसके बाद घर वालों ने कभी मुझे अकेला नहीं छोड़ा। मैं बहुत ज़्यादा रोता था। मेरे आँसू नहीं रुकते थे। गर्लफ्रेंड का भी फोन आता था, लेकिन मैं बात नहीं करता था। मैंने उसके साथ भी अन्याय किया। उधर मेरे पेरेंट्स का इस guru के यहाँ जाना, उस guru के यहाँ जाना, इस प्रभु के यहाँ जाना जारी था। मुझे भी यह सब करना पड़ता था। इससे मुझे ज़्यादा तकलीफ़ होती थी। एक दफ़ा मैं मुंबई चेकअप के लिए गया था। बड़े भाई के साथ thane एक डॉक्टर को दिखाने जाना था। thane स्टेशन पर भाई का इंतज़ार कर रहा था। मैंने देखा एक इंसान हाथ में केन, नेत्रहीनों की छड़ी, ले टक टक करता आ रहा था। मेरे बगल की सीट खाली थी। मैंने उनसे कहा कि आप यहाँ बैठ जाएँ।
वो बोला कि नहीं, मैं यहाँ का स्टेशन मास्टर हूँ। वो टक टक करता चला गया। बस वही से मेरी लाइफ ने करवट बदली। मैंने सोचा कि कुछ तो होगा मेरे लिए जो मैं कर सकता हूँ। इसके बाद कुछ करने की ललक मेरे मन में सवार हो गई। मैंने अपने एक दोस्त कुणाल से बोला कि कोई ऐसी संस्था ढूंढो जो नेत्रहीनों के लिए काम करती हो। उसने google किया तो हमें worli में एक ऐसी संस्था मिल गई। मैंने कहा कि चलो ऐसे ही घूमकर आते हैं, देखते हैं कि वहाँ क्या होता है। वहाँ हम सचिव से मिले। मेरा गणित बहुत अच्छा था, मेरे सौ प्रतिशत आते थे। सचिव बोले कि हम नेत्रहीन बच्चों की पढ़ाई को लेकर कई प्रोजेक्ट शुरू करने जा रहे हैं। तुम ded कर लो, दो साल का कोर्स है। मैं राजी हो गया। मुझे लगा कि चलो कुछ तो मिला करने के लिए। मैं बस बिजी होना चाहता था। मैंने दो साल का वो कोर्स ज्वाइन कर लिया। उसमें नेत्रहीनों को पढ़ाने के तरीकों की ट्रेनिंग दी जाती थी। हालाँकि मैं खुद को नेत्रहीन के रूप में स्वीकार नहीं कर पा रहा था। फिर एक दिन केन दिवस आया। सभी छात्रों को छड़ी दी गई। मुझे भी छड़ी मिली। तब मैं खुद से बात करने लगा कि मेरा ये हाल हो गया कि मुझे छड़ी के सहारे चलना होगा। बीते दिन, क्रिकेट कॉलेज, बाइक, सब फ्लैशबैक से मेरी आँखों के सामने से जा रहा था। मैं बाथरूम में जाकर ज़ोर ज़ोर से रोने लगा। पूरा स्कूल इकट्ठा हो गया कि क्या हो गया। मैं मानने के लिए तैयार नहीं था कि मैं नेत्रहीन हूँ। ded की ट्रेनिंग में नेत्रहीन बच्चों को पढ़ाना होता था। मैंने देखा कि kg से लेकर दसवीं तक नेत्रहीन बच्चे कितने खुश रहते हैं। पढ़ने और आगे बढ़ने का जुनून है उनमें। उन्हें देखकर मुझे लगा कि मुझे एक अच्छा टीचर बनकर इनकी लिमिटेशन दूर करनी चाहिए। मैं गणित का माहिर था। एक गो के साथ मिलकर ऐसा प्रोग्राम बनाया कि दसवीं के नेत्रहीन बच्चे दसवीं का ही गणित पढ़ें, वो भी नॉर्मल बच्चों के साथ बैठकर। इसका फ़ायदा भी हुआ और कई बच्चों के गणित में अच्छे मार्क्स आए। एक दिन मैं बच्चों को ब्लैकबोर्ड पर कुछ समझा रहा था तो बच्चों ने चिल्लाना शुरू कर दिया कि आयुष्मान खुराना आयुष्मान खुराना। खुराना ने कहा कि आप लोग अपना काम करें, सर को डिस्टर्ब न करें, मैं मिलता हूँ। दरअसल हमारे स्कूल में अंधाधुंध फ़िल्म का पूरा क्रू आया था। वे सब दरवाजे पर खड़े होकर मुझे पढ़ाते हुए देख रहे थे कि मैं कैसे पढ़ा रहा हूँ। क्लास के बाद मैं उन्हें अपनी मेस में लेकर गया। वहाँ भी नेत्रहीन खाना बना रहे थे, चाय बना रहे थे। उन्हें भी किचन का काम मैंने ही सिखाया था। मैं ayushmann को विक्की डोनर से जानता था। मैं उनके गानों का फ़ैन था। मैंने आयुष्मान खुराना से हाथ मिलाया। उन्होंने पूछा कि जिम जाते हो क्या? मैंने कहा कि हाँ जाता हूँ। मैंने उन्हें बताया कि मैं नेत्रहीनों को चलना, कंप्यूटर, मोबाइल चलाना सब सिखाता हूँ। मैंने उन्हें बताया कि ब्लाइंड्स को मैंने बहुत सालों से ऑब्जर्व किया है। वो कितने तरह के होते हैं, कैसे होते हैं, उनकी आँखों की कंडीशन कैसी होती है। आधे घंटे बात करके मुझे अंधाधुंध प्रोजेक्ट में ले लिया गया। मैं शाम पाँच बजे स्कूल के बाद मैच बॉक्स प्रोडक्शन हाउस चला जाता था। सुबह के तीन तीन बजे तक बैठकर पहले तो स्क्रिप्ट में बदलाव किए। फिर पूरी फ़िल्म में मैंने आयुष्मान खुराना को नेत्रहीन होने की ट्रेनिंग दी। क्योंकि मेरी नॉर्मल आँखें हैं, लेकिन मैं नेत्रहीन हूँ, फ़िल्म में भी ऐसा ही था। ayushmann का हेयर स्टाइल, आँखों को मॉडिफाई करना, चलना, ठोकर खाना, पियानो बजाना, अंडा उबालना, मोबाइल यूज़ करना सब सिखाया। उन्हें बेस्ट एक्टर अवार्ड मिलने पर उन्होंने मुझे thanks का फ़ोन भी किया था। फिर मुझे इकतीस दिवस नाम की मराठी फ़िल्म के लिए काम मिला, जिसमें शशांक केतक, रीना अग्रवाल जैसे बड़े एक्टर थे।
इसके बाद गुरमीत चौधरी की शॉर्ट फ़िल्म शुभ हो बिजोया के लिए काम मिला। फिर दो web series Dharavi bank, Sunil Shetty और विवेक ओबरॉय और breathe into the shadow season तीन, अभिषेक बच्चन के लिए काम मिला। हाल ही में की गई मराठी फ़िल्म दृष्टांत को तो महाराष्ट्र में कई अवार्ड मिल चुके हैं। अब फ़िल्मों में एक्टर्स को नेत्रहीन होने की ट्रेनिंग देता हूँ। बाकायदा यह मेरा प्रोफेशन बन चुका है। जिस कमज़ोरी के लिए मैं आत्महत्या करने जा रहा था वही मेरी पहचान और ताकत बन गई। मुझे लगता है कि ज़िंदगी किसी को भी सौ प्रतिशत नहीं देती है और ज़िंदगी में कुछ भी तय नहीं। मैं सबसे पहले क्रिकेटर था, फिर इंजीनियरिंग की पढ़ाई कर रहा था, फिर नेत्रहीनों का टीचर बन गया, फिर फ़िल्म एक्टर्स को ट्रेनिंग देने लगा और अब मैं एक बैंकर हूँ। हेमेंद्र प्रताप सिंह ने ये सारी बातें भास्कर रिपोर्टर मनीषा भल्ला को शेयर की हैं।